दोस्तों यह जो पेड़ आप देख रहे हैं, यह साधारन पेड़ नहीं है, यह पेड़ हिंदुस्तान की का भोगोलिक सेंटर पाइंट है, और हिंदुस्तान ही नहीं, पूरे विश्व का यह सेंटर पाइंट है, केंदर बिंदु, इस पेड़ की चारो तरफ पूरा विश् और इसका यहां इसमारक बनाया गया है, इस इसमारक में बकायदे लिखा हुआ है कि यह भारत की यात्रा का केंद्र है, पंदरा बारा शतासी को इसकी स्थापना हुई थी, यह पूरा इसका इसमारक है, इस इसमारक की चानों तरफ यह बकायदे इसकी भोगोलिक केंद्र बि इसका अक्षांस देशांस समत्र सता से इसकी उचाई ग्राम का नाम और ये जैप्रकाश नारायन के द्वारा हस्प्त लिखित उनकी कविता है जो उन्होंने 23 जुलाई 1975 को अपने जेल में लिखी थी ये उनकी कविता है उस कविता को यहां उकेरा गया है यह जमलपूर से लगभग 70 किलोमीटर दूर एक एतिहासिक केंद्र है जो भारत का केंद्र स्थाल है यह बहुत सुन्दर नकासी यहां पर शेर की की गई यह चारो तरफ ऐसे शेर बनाये गए हैं और इस्तंब तो यह बना हुआ है लेकिन जो मूल भारत का केंद्र बिंदू है वो इस पेड़ के पास है यह कदम का पेड़ है इस पेड़ के नीचे ऐसा यह स्थान बनाये गया है और यहां की जो इस्तती है यहां की इस्तती बिल्कुल एक लावारिस इस्थान की तरह है कोई यहां आता नहीं इसे बना के छोड़ दिया गया है चारोत्रप पहाड़ियों से घेरा हुआ यह सुरम प्राकृतिक इस्थाल जहां आकार में आज धन्य हुआ अपनी भारत मता की गोद यानि उसके केंद्र में चारोत्रप उची उची पहाड़ियों से अच्छा देती है केंद्र मेरा मन हुआ कि आप सबको भी यह चीज दिखाई जाए तो दिखाते हुआ आपको नमस्ते करता हूं सलाम